Hello friends, welcome my youtube channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे शिक्षा मित्र लेटेस्ट समाचार। इसमें हम देखेंगे पहले से प्रस्तावित 18 जनवरी 2024 के लिए जो मीटिंग थी वो अपने समय के अनुसार संपन्न हुई है और इस मीटिंग में जो शिक्षा मित्र संगठन के पदाधिकारी हैं वो भी शामिल हुए थे। उन्होंने कौन-कौन सी मांगें इसमें रखी हैं जिनका निराकरण किया जाए, बैठक में मौजूद जो भी अधिकारी लोग हैं उनको बताया है और कहां-कहां के शासनादेश उन्होंने इसमें सबमिट किए हैं वो हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे। और उसके बाद वर्ष 2018 में हुई थी अड़सठ हज़ार पाँच सौ जो टीचर भर्ती हुई थी उसमें जो अभ्यर्थी थे उन्होंने जो है सीबीआई जांच करने की मांग की थी, तो उसे भी सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहते हुए खारिज कर दिया है, वो हम वीडियो में आगे देखेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को फुल वॉच करें। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि जब भी वीडियो अपलोड हो तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। वीडियो को लाइक करें और वीडियो शेयर करें। तो करते हैं प्रारंभ। शिक्षा मित्रों के मानदेय वृद्धि की बड़ी उम्मीद है और ये बेसिक शिक्षा निदेशक की अध्यक्षता वाली कमेटी की पहली बैठक हुई है 18 जनवरी 2024 के लिए। यहाँ आपको बताते चलें, प्रदेश में बेसिक विद्यालयों में तैनात एक लाख तैंतालीस हजार शिक्षा मित्रों की मानदेय वृद्धि की उम्मीदें बढ़ गई हैं। शासन की ओर से बेसिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर महेंद्र देव की अध्यक्षता वाली समिति की पहली बैठक बृहस्पतिवार को हुई थी। इसमें शिक्षा मित्र संगठनों के प्रतिनिधियों से उनके मांग पत्र व सुझाव लिए गए हैं। इसके बाद ये कमेटी सभी पक्षों को ध्यान में रखते हुए शासन को अपनी जो है प्रस्ताव अपना प्रस्ताव भेजेगी। निदेशक की अध्यक्षता में हुई बैठक में उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षा मित्र संघ के प्रदेश अध्यक्ष शिव कुमार शुक्ला ने शिक्षा मित्रों के नियमितीकरण की मांग उठाई। उन्होंने कहा कि नियमितीकरण होने तक समान कार्य समान वेतन का लाभ दिया जाए, क्योंकि शिक्षा मित्रों की आर्थिक स्थिति बहुत खराब है। साथ ही मूल विद्यालय वापसी महिला शिक्षा मित्र के उनके ससुराल के पास भेजने की मांग की है। उन्होंने कहा कि मानदेय वृद्धि पर काफी सकारात्मक रुख रहा है। प्रतिनिधिमंडल में महामंत्री सुशील यादव, अरविंद वर्मा, राम सेवक पाल, हरनाम, विनोद वर्मा, अजय सिंह और सुशील तिवारी शामिल थे। वहीं उत्तर प्रदेश बीटीसी संघ के प्रदेश अध्यक्ष अनिल यादव ने कहा कि समायोजन निरस्त होने से शिक्षा मित्रों की आर्थिक स्थिति बहुत खराब है। सरकार इनके स्थायीकरण का रास्ता खोजे, क्योंकि इसमें काफी शिक्षा मित्र वीटीसी और टीईटी पास हैं। बैठक में लखनऊ के जिलाध्यक्ष श्यामवीर श्याम शंकर यादव भी उपस्थित थे। बैठक में आदर्श शिक्षा मित्र वेलफेयर एसोसिएशन से प्रदेश अध्यक्ष विश्वनाथ कुशवाहा उपस्थित थे। बैठक में एससीईआरटी निदेशक, परीक्षा नियामक प्राधिकारी और मौजूद थे।
यहाँ आपको बताते चलें, प्राथमिक शिक्षा मित्र संघ के प्रदेश अध्यक्ष अध्यक्ष शिव कुमार शुक्ला ने कहा है कि हमने जो भी मीटिंग हुई थी उसमें शिक्षा मित्रों की समस्याओं को बखूबी रखा है। इसमें जो है मानदेय वृद्धि और उनका जो है नियमितीकरण और जो मूल विद्यालय वापसी आदेश पहले लागू हुआ था उसको भी लागू किया जाए। इसके बाद जो महिला शिक्षा मित्र हैं उनके लिए ससुराल के आसपास ही विद्यालय आवंटन किए जाएं या फिर दिए जाएं। इसके बाद यहाँ हम बताते चलें, जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षा मित्र संघ के जो है शिव कुमार शुक्ला जी ने उत्तराखंड का मॉडल इसमें जो है शासनादेश लगाया है, वहीं राजस्थान का भी शासनादेश लगाया है और बिहार का भी शासनादेश लगाया है और अन्य जो प्रदेश हैं जहाँ जहाँ शिक्षा मित्रों के लिए जो राहत दी गई है, उनका मानदेय वेतन में वृद्धि की गई है या स्थायीकरण किया गया है, तो इस संबंध में जो भी शासनादेश जारी किए गए हैं सरकार के द्वारा, तो उनके लिए एक फाइल बना के सबमिट की है। और सभी जो भी शिक्षा मित्र संगठन के अध्यक्ष हैं, पदाधिकारी हैं आल प्रदेश के, तो सभी ने एक राय होकर ये प्रस्ताव जो है कमेटी के लिए दिया है। तो अब आने वाले समय में देखते हैं कि क्या जो है इस पर निर्णय होता है और कौन सी खुशखबरी शिक्षा मित्रों को मिलने वाली है। इसके बाद हम बात करेंगे अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती जो वर्ष 2018 में हुई थी, इसमें बड़े पैमाने पर धांधली व अन्य जो है अनियमितताएं मिली थी। तो इसमें क्या हुआ था, परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती में से जो है बहुत बड़ा संकट टल गया है। परीक्षा में हुई गड़बड़ी की सीबीआई जांच की मांग को लेकर दायर याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने पिछले दिनों खारिज कर दिया है। इसी के साथ पाँच साल से नौकरी कर रहे शिक्षकों ने राहत की सांस ली है। 9 जनवरी 2018 को अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती के लिए जारी शासनादेश के आधार पर 27 मई 2018 को लिखित परीक्षा कराई गई थी और 13 अगस्त 2018 को घोषित परिणाम में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी मिली थी। दो ऐसे अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया था जो परीक्षा में शामिल ही नहीं हुए थे। यही नहीं, परीक्षा में फेल तेईस अभ्यर्थियों को भी पास कर दिया गया था। गड़बड़ी का खुलासा होने के बाद कई अभ्यर्थियों ने हाई कोर्ट में याचिकाएं दाखिल की थी, तो उन सबका निस्तारण करते हुए उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है और सीबीआई जांच करने से मना कर दिया है। तो एक बार फिर जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ में भर्ती हुए थे टीचर, उनके जो है एक बड़ा संकट टल गया है। तो ये थी जानकारी आज के वीडियो में। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।